इस video में हम बात करने वाले हैं कि Real education क्या है और हम लाइफ में जो अचीव करना चाहते हैं उसके लिए हमें कैसी knowledge की ज़रूरत है। तो अगर आप सच में यह जानने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो video को लास्ट तक देखें। कई लोगों का यह मानना है कि knowledge is equal to money, पर actually that is partially wrong. Knowledge is equal to money, यह इक्वेशन जब ही सच है जब knowledge हमारे एंड गोल तक पहुंचने के रास्ते में प्रैक्टिकली यूज़ हो। और अगर हम knowledge की बात करें तो ये दो टाइप की होती है, जनरल और स्पेशलाइज्ड। आप चाहें तो video पॉज करके इन दोनों की डेफिनेशन पढ़ सकते हैं। आपके पास चाहे जितनी भी जनरलाइज्ड knowledge हो, लेकिन ये आपको मनी मेकिंग में ज़्यादा हेल्प नहीं करती। ज़्यादातर टीचर्स के पास जनरलाइज्ड knowledge तो बहुत है, लेकिन फिर भी वो कम पैसे कमाते हैं क्योंकि वो पढ़ाने में एक्सपर्ट हैं, ना कि उस पढ़ाई हुई चीज़ को प्रैक्टिकली लाइफ में अप्लाई करने में। चलिए अब इसे एक प्रैक्टिकल लाइफ के एग्जाम्पल से समझते हैं। बहुत लोग यह मानते हैं कि हेनरी फोर्ड काफ़ी कम समय के लिए स्कूल गए थे, इसलिए वो एजुकेटेड नहीं हैं। जो लोग इस बात पर यकीन करते हैं वो education का रियल मतलब अभी तक समझ नहीं पाए हैं। education वर्ड एक लेटिन वर्ड एडुको से बना है, जिसका मतलब है डेवलप फ्रॉम विद इन या अंदर से बाहर लाना। यह बात ज़रूरी नहीं है कि एजुकेटेड आदमी वही है जिसके पास बहुत ज़्यादा जनरल या स्पेशलाइज्ड knowledge हो। एजुकेटेड आदमी तो वो है जिसने अपने दिमाग को इस तरीके से रिवायर कर लिया हो कि वो ज़िंदगी में जो पाना चाहता है उसे पा सके, बिना किसी दूसरे को नुकसान पहुंचाए हुए। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पर शिकागो न्यूज़पेपर में बाकी सारे आर्टिकल्स के साथ यह बात लिखी थी कि हेनरी फोर्ड एक अनएजुकेटेड पीस लवर हैं। हेनरी फोर्ड ने जब यह बात पढ़ी तो उन्हें यह बात बहुत बुरी लगी और उन्होंने इस आर्टिकल के लिए कोर्ट में चार्जशीट फाइल करी। जब यह केस कोर्ट में स्टार्ट हुआ तो न्यूज़पेपर के लॉयर्स ने हेनरी फोर्ड को विटनेस स्टैंड पर बुलाया ताकि वो जज के सामने यह बात प्रूव कर सकें कि हेनरी फोर्ड एक अनएजुकेटेड व्यक्ति हैं। लॉयर्स ने हेनरी फोर्ड से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे ताकि वे अपनी बात को सही प्रूव कर सकें। हेनरी फोर्ड के पास बस कार बनाने की ही स्पेशलाइज्ड knowledge थी, लेकिन बाकी टॉपिक्स के बारे में उन्हें बहुत कम पता था। लॉयर्स ने उनसे कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जिनसे उन्हें शर्मिंदा किया जा सके, जैसे कि 1776 की वॉर रोकने के लिए ब्रिटिशर्स ने कितने सोल्जर्स अमेरिका भेजे थे और बेनेडिक्ट आर्नोल्ड कौन था।
जब हेनरी फोर्ड इन क्वेश्चंस के आंसर देते देते थक गए तो उन्होंने लॉयर से बोला, अगर मैं आपके इन बेफजूल के क्वेश्चंस का आंसर सचमुच में जानना चाहूँ तो मेरे कंपनी में ऐसे हज़ारों लोग काम करते हैं जो कि आपके पूछे गए क्वेश्चंस का सेकंड्स में सही जवाब दे सकते हैं। अब मुझे क्या आप यह बताने की कृपा कर सकते हैं कि जब मेरे आसपास ऐसे लोग हैं जो कि मेरे पूछे गए हर क्वेश्चंस का सही जवाब बता सकते हैं, तो मैं इनके आंसर बताने के लिए अपने दिमाग में इतनी सारी जनरलाइज्ड knowledge को क्यों याद करूं या अपने दिमाग में रखूं? इस जवाब को सुनते ही सारे वकील चुप हो गए और कोर्ट में बैठे हर व्यक्ति को इस बात पर विश्वास हो गया कि ऐसा जवाब तो कोई एजुकेटेड आदमी ही दे सकता है, कोई अनएजुकेटेड तो बिल्कुल नहीं। इसके बाद हेनरी फोर्ड ने कहा कि मैं उस हर व्यक्ति को एजुकेटेड मानता हूँ जो यह जानता हो कि ज़रूरत के समय उसके काम की knowledge उसे कहाँ से मिलेगी और उसे वो अपने काम के दौरान कैसे यूज़ कर सकता है। और हेनरी फोर्ड के पास वो सारी knowledge थी जिसने उन्हें अपने टाइम पे अमेरिका का सबसे रिचेस्ट मैन बना दिया। और इस बात का भी आप हमेशा ध्यान रखें कि यह ज़रूरी नहीं है कि सारी knowledge आपके ही दिमाग में हो। अगर इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि मैं ऐसी और वीडियो बना सकूं। धन्यवाद।
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.